हेलो फ्रेंज चलिए आज तोरा सा कुछ मिठा बनाते हैं आज बनाते हैं मीनी गुलाब जमन बोबी सूजी से ले स्टार्ट इसके लिए मैं पहले हाप कप सूजी को फुरा सा घून लेती अब मैं उसमें डाल देती हूऄ एक कप दूद और अच्ची तरह से मिला के जब तक वो खना ना हो जया मैं उसको चला देजयाती हूँ खना हो जाने के बार उसमें डाल देती हूँ 1-3 cup condensed milk और अच्ची तरह से मिला के एक डो में बना लेती हूँ देखे डो बन गया अब मैं इसको अलग प्लेट में रखके ठंडा होने के लिए छोड देती हूँ ठंडा हो जाने के बाद इसमें डाल देती हूँ इलाई जी और हापटी स्पोल बेकिंग सोडा अब मैं हाथों से अच्छे से उसको भूब के एक सौप डो बना लेती हूँ देखे मेरा गुलाब जमू बनके रेडी है अब एक पैन में रिफाइंड ओल मीडियम फ्लेम में करम करके उसमें वह जो बनाकर रखी देमें गुलाब जमू उसको मैं फ्राई करने के लिए दे देती हूँ देखे एक दम गोल्डेन फ्राई हो गया है गुलाब जमू फिर मैं उसको अलग करके रख देती हूँ ठंडा होने के लिए अब चाशनी बना लेते हैं गुलाब जमू के इसके लिए अलग पैन में मैंने एक कप चिनी डाल के थोड़ा सा गडम करके इसमें डाल देती पानी और इसको बोईल होने तक छोर देती हूँ जब बोईल होके वह आधा हो जाए तब वह गर्म चाशनी में डाल देती हूँ गुलाब जमू के उपर और इसको में ढग के आधा से एक घंटे के लिए छोड़ देती हूँ देखिए मेरा सूजी वाला नरम नरम गुलाब जमूं एकतम रेडी है अगर मेरी ये वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राब का नमाद रूलिए और लाइक शेयर का में इसे मेरी निक्स वीडियो कि लिए तर तक लिए बाइ